आज फिर आपके सामने अपने YouTube channel let's to पर फिर से आपका स्वागत करता हूं और आपके समक्ष एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर के उपस्थित हुआ हूं, जो 2019 में जो शिक्षक पात्रता परीक्षा स्टेट शुरू हुई थी और जिसका एग्ज़ाम पुनः 2020 में हुआ, कोरोना काल में सीबीटी के माध्यम से, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के माध्यम से, उन सभी अभ्यर्थियों को अब इंतज़ार की घड़ी समाप्त हो रही है। अब वैसे अभ्यर्थी जो मेरिट में थे और जो नॉन मेरिट में थे, सभी को विभाग जो है वो प्रमाण पत्र स्कोर कार्ड देने जा रहा है। इसकी तैयारी बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना के द्वारा की जा रही है, जो एक पत्रांक है पचास बीस दो हज़ार बाईस। ये देखिए पत्रांक है दिनांक, पत्रांक दिनांक पचास ऑब्लिक दो हज़ार बाईस, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना के द्वारा। प्रेषक परीक्षा नियंत्रक विधिक बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना, सेवा में सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी बिहार। विषय माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2019 के अभ्यर्थियों का रिजल्ट कार्ड एवं रिजल्ट कार्ड विवरणी संधारित करने एवं रिजल्ट कार्ड संबंधित अभ्यर्थियों को उपलब्ध कराने के संबंध में। यह है पटना दिनांक 19 दो 2022 का लेटर, जिसके माध्यम से सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को ये स्कोर कार्ड उपलब्ध कराया जाएगा, जिससे कि वो संबंधित विद्यार्थी को उसका स्कोर कार्ड और अन्य विवरणी उपलब्ध कराएंगे। आइए देखते हैं इस पत्र में और क्या उल्लेख किया गया है। आगे <clears throat> उपर्युक्त विषय के संदर्भ में कहना है कि निदेशक माध्यमिक शिक्षा विभाग बिहार पटना के पत्रांक दिनांक के माध्यम से दस एक बाईस के आलोक में माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2019 का रिजल्ट कार्ड एवं रिजल्ट विवरणी संबंधित जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय में अभ्यर्थियों को वितरण हेतु उपलब्ध कराया जाना है। यानी अपने अपने ज़िले के जो जिला शिक्षा पदाधिकारी का कार्यालय है वहां आपको उपस्थित होना है। कुछ इसमें डॉक्यूमेंट्स निर्धारित किए गए हैं, उन डॉक्यूमेंट के साथ उपस्थित होना है, फिर आपको आपका परीक्षा फल दे दिया जाएगा। उक्त परीक्षा की परीक्षा फल सॉफ्ट कॉपी, रिजल्ट कार्ड विवरणी एवं अर्हित अर्हित क्वालिफाइड और एवं अनर्हित नॉट क्वालिफाइड अभ्यर्थियों का रिजल्ट कार्ड समिति के विशेष दूत के द्वारा संबंधित जिले के जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय को उपलब्ध कराई जा रही है, जिसे मिलान कर अपने कार्यालय में प्राप्त कराने की व्यवस्था की जाए।
अब यहाँ देखिए, उक्त परीक्षा की परीक्षा फल की सॉफ्ट कॉपी, रिजल्ट कार्ड एवं रिजल्ट कार्ड विवरणी अति महत्वपूर्ण अभिलेख हैं, इसलिए इसे सुरक्षित संधारित करने की व्यवस्था की जाए तथा उक्त परीक्षा से संबंधित अभ्यर्थियों को रिजल्ट कार्ड वितरण कराने की व्यवस्था की जाए। रिजल्ट कार्ड वितरण के समय कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट निर्धारित किए गए हैं जो अभ्यर्थियों को लेकर के आना है, जिसमें देखें क्या-क्या है। उनके प्रवेश पत्र की छाया प्रति या वेब कॉपी जो कि इंटरनेट से वो डाउनलोड किए थे एग्ज़ाम देने के वक्त में, और फोटो युक्त भारत सरकार या राज्य सरकार द्वारा निर्गत वैध पहचान पत्र की मूल प्रति को देखकर ही दिया जाना है रिजल्ट कार्ड। इसीलिए अभ्यर्थी उनको जरूर लेकर के आएँ तथा अभ्यर्थी द्वारा पहचान पत्र की अभिप्र-, स्व अभिप्रमाणित छाया प्रति अपने कार्यालय में सुरक्षित संधारित करने की व्यवस्था की जाए। ये कहा गया है जिला शिक्षा पदाधिकारी को, जो कि उनके रिजल्ट को संधारित करके रखेंगे। किसी भी परिस्थिति में बिना वैध, ध्यान दें, किसी भी परिस्थिति में बिना वैध पहचान पत्र के अथवा किसी अन्य व्यक्ति को रिजल्ट कार्ड उपलब्ध नहीं कराया जाए। अभ्यर्थी को वितरण की गई रिजल्ट कार्ड की प्राप्ति रसीद एवं रिजल्ट कार्ड की विवरणी अपने कार्यालय में सुरक्षित संधारित करना सुनिश्चित करेंगे। ठीक है, वर्णित के आलोक में उक्त परीक्षा का परीक्षा फल की सॉफ्ट कॉपी, रिजल्ट कार्ड एवं रिजल्ट कार्ड विवरणी समिति के विशेष दूत से प्राप्त कर संबंधित अभ्यर्थियों को रिजल्ट कार्ड वितरण कराने की व्यवस्था सुनिश्चित की जाए। ये पत्र, ये पत्र परीक्षा नियंत्रक विधिवत बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा निर्धारित निर्गत किया गया है उन्नीस दो दो हज़ार बाईस को। यानी दोस्तों, ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है उन सभी अभ्यर्थियों के लिए जिन्होंने 2019 का अपना स्टेट का एग्ज़ाम दिया था और वो रिजल्ट के अवेटिंग में थे कि कब उन्हें अपना स्कोर कार्ड प्राप्त होगा। तो वैसे अभ्यर्थी जो मेरिट में है और जो नॉन मेरिट में है उन सभी को अपना रिजल्ट कार्ड विभाग देने जा रही है। आइए, ये हमारे आज के समाचार पत्र में भी कुछ इसके संबंधित सूचना आया है जिसको हम लोग देखते हैं। बिहार बोर्ड STET 2019 का रिजल्ट कार्ड हुआ जारी। बिहार बोर्ड ने माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2019 का रिजल्ट कार्ड जारी कर दिया है। बोर्ड द्वारा एक लाख चौवन हजार नौ सौ इक्यावन STET में शामिल अभ्यर्थियों को रिजल्ट कार्ड दिया जाएगा। यानी जो अभ्यर्थी इसमें शामिल हुए थे वो पास किए या नहीं किए, यानी कि ऐसे सफल विद्यार्थी को भी और असफल सभी को रिजल्ट कार्ड दिए जाना <clears throat> दिया जाना है।
अब यहाँ हम लोग देखते हैं, इसमें पेपर एक में एक लाख नौ हज़ार छः सौ सड़सठ अभ्यर्थी, पेपर एक में एक लाख नौ हज़ार छः सौ सड़सठ अभ्यर्थी को, वही पेपर दो में पैंतालीस हज़ार दो सौ चौरासी अभ्यर्थी को अभ्यर्थी को रिजल्ट कार्ड मिलेगा। सभी अभ्यर्थियों का रिजल्ट कार्ड संबंधित जिला शिक्षा कार्यालय में भेज दिया जाएगा और सभी को अपने डॉक्यूमेंट्स दिखाने और उन्हें प्राप्त हो जाएगा। यहाँ देखिए एक सूचना यहाँ भी है, सभी अभ्यर्थी का संबंधित जिला शिक्षा कार्यालय में भेजी रिजल्ट की हार्ड व सॉफ्ट कॉपी। राज्य भर से अस्सी हज़ार चार सौ अभ्यर्थी हुए थे क्वालिफाई, मेरिट में आए थे तीस हज़ार छः सौ पैंतालीस। लेकिन उससे मतलब नहीं है, जितने भी यहाँ अभ्यर्थी शामिल हुए थे उन सभी को शिक्षा विभाग देने जा रहा है। यहाँ देखिए एक लाख चौवन हज़ार अभ्यर्थियों को भेजा गया अंक, यानी वैसे अभ्यर्थी जो सिर्फ इसमें शामिल हुए थे उन सभी को विभाग देने जा रहा है। ठीक है, आइए हम लोग देखते हैं। ज्ञातव्य हो कि STET 2019 का ऑनलाइन का आयोजन 21 सितंबर 2020 को किया गया था। इसका रिजल्ट 12 मार्च 2021 को जारी किया गया था। रिजल्ट में कुल अस्सी हज़ार चार सौ अभ्यर्थी क्वालिफाई हुए थे, लेकिन इसमें मेरिट में कुल तीस हज़ार छः सौ पैंतालीस अभ्यर्थी ही आए थे। मेरिट में कुल तीस हज़ार छः सौ पैंतालीस अभ्यर्थी आए थे। शाम यहाँ रिजल्ट कुल होगा अस्सी हज़ार चार सौ अभ्यर्थियों का। इसमें पेपर एक में सोलह हज़ार अड़सठ अभ्यर्थी और दूसरे पेपर में आठ हज़ार तीन पाँच सौ इकतीस, आठ हज़ार पाँच सौ इकतीस अभ्यर्थी शामिल हुए थे। अभ्यर्थी शामिल हुए थे। वहीं संस्कृत, विज्ञान और उर्दू का रिजल्ट बाद में आया था। इसमें छः हज़ार छियानवे अभ्यर्थी मेरिट लिस्ट में आए थे। बोर्ड परीक्षा में शामिल सभी एक लाख चौवन हज़ार नौ सौ इक्यावन, एक लाख चौवन हज़ार नौ सौ इक्यावन, एक लाख चौवन हज़ार नौ सौ इक्यावन अभ्यर्थियों को रिजल्ट कार्ड भेजा गया है। देखिए और क्या यहाँ पर सावधानी रखी गई है कि परीक्षा पत्र, परिचय पत्र दिखाकर मिलेगा रिजल्ट कार्ड। परीक्षा फल की soft copy, result card, result card विवरणी सभी डीईओ कार्यालय को भेजी गई है। अभ्यर्थी को रिजल्ट कार्ड देने से पहले परिचय पत्र दिखाना होगा। वैध पहचान पत्र के साथ प्रवेश पत्र, वेब कॉपी, फोटो युक्त पहचान पत्र ही मान्य होगा।
सभी अभ्यर्थियों को उनके जिला शिक्षा कार्यालय से रिजल्ट कार्ड मिलेगा। यानी अभ्यर्थी को अपने जिला शिक्षा कार्यालय में जाना है और अपना परिचय पत्र लेकर के और जो उस समय प्रवेश पत्र था उसकी छाया प्रति लेकर के उन्हें अब उनका रिजल्ट मिल जाएगा और उन्हें वो संभाल के रखें। आगे होने वाले नियोजन में इसका बहुत बड़ा उपयोग है। यहाँ देखिए एक और सूचना है हमारे पास जो अपने समाचार पत्र में, आज के समाचार पत्र में निकला है। डीईओ कार्यालय से वितरित होगा STET का रिजल्ट, यानी आपके संबंधित जिला के डीईओ कार्यालय से आपको आपका रिजल्ट प्राप्त होगा। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के परीक्षा नियंत्रक के द्वारा शिक्षा पदाधिकारी को पत्र लिखकर माध्यमिक शिक्षा पात्रता परीक्षा STET 2019 के अभ्यर्थियों का रिजल्ट कार्ड एवं रिजल्ट विवरणी वितरित करने का निर्देश दिया गया है। इसमें भी वही चीज़ें हैं जिसमें कि अर्हित, क्वालिफाइड और अनर्हित, नॉट क्वालिफाइड जो भी अभ्यर्थी हैं उन सभी को रिजल्ट कार्ड विशेष दूत के द्वारा उपलब्ध कराया जाएगा। अपने संबंधित जिला शिक्षा पदाधिकारी के कार्यालय से आप अपने प्रवेश पत्र और अन्य डॉक्यूमेंट को अच्छी तरह से मिला करके आप उसे प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए परीक्षाफल की सॉफ्ट कॉपी की सॉफ्ट कॉपी, रिजल्ट कार्ड एवं रिजल्ट कार्ड विवरणी अति महत्वपूर्ण अभिलेख हैं, इसीलिए इसे सुरक्षित रखने की व्यवस्था भी डीओ को करनी है। रिजल्ट कार्ड वितरण के समय अभ्यर्थियों का प्रवेश पत्र की छाया प्रति, वेब कॉपी, फोटो युक्त भारत सरकार या राज्य सरकार द्वारा निर्गत पहचान पत्र की मूल प्रति को देखकर ही आपको रिजल्ट कार्ड उपलब्ध कराया जाएगा तथा अभ्यर्थियों द्वारा पहचान पत्र की स्वाभिप्रमाणित छाया प्रति डी ई ओ कार्यालय में सुरक्षित रखी जाएगी। यानी आप अपने पहचान पत्र का एक छाया प्रति भी लेके जाएंगे और उसे स्वाभिप्रमाणित भी करेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ बताई गई है, किसी भी परिस्थिति में बिना पहचान, वैध पहचान पत्र के आपको ये कार्ड उपलब्ध नहीं कराया जाएगा। इसीलिए आप ध्यान रखेंगे कि बिना रिजल्ट कार्ड ये पहचान पत्र के आप ना जाएं। वितरण की गई रिजल्ट कार्ड की प्राप्ति रसीद एवं रिजल्ट कार्ड विवरणी अपने कार्यालय में सुरक्षित करेंगे। और साथ ही उन्हें भी निर्देश दिया गया है कि रिजल्ट कार्ड की जो विवरणी होगी और रिजल्ट कार्ड की जो छाया प्रति होगी या प्राप्ति रसीद है उन्हें भी डीईओ कार्यालय में सुरक्षित रखा जाएगा। तो दोस्तों, आज आपके सामने एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना लेके आया था जो आप लोगों को उपलब्ध कराया। ऐसे शिक्षक अभ्यर्थी जो काफ़ी समय से अपने रिजल्ट कार्ड और स्कोर कार्ड के लिए वितरित थे कि आखिर विभाग वैसे अभ्यर्थियों को जो इसमें सफल हुआ था, जो इसमें विद्यार्थी थे, जो इसमें विद्यार्थी सफल हुए थे और सफल जो असफल भी हुए थे, यानी कि इस अर्थों में देखा जाए कि जो क्वालिफाइड तो थे पर मेरिट और नॉन मेरिट का चक्कर था, जिसकी वजह से वो संशय में थे कि आखिर विभाग उन्हें किस प्रकार से रिजल्ट कार्ड, स्कोर कार्ड उपलब्ध कराने जा रहा है। तो उनका इंतजार का घड़ी समाप्त हुआ और वैसे सभी अभ्यर्थियों को विभाग देने जा रहा है जो इसमें शामिल हुए थे।
तो दोस्तों, इन्हीं शब्दों के साथ विदा लेता हूँ। अगले वीडियो में फिर आपके पास एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर के आऊँगा। तब तक हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहें। धन्यवाद।